Singh राशि वाले दोस्तों, वर्ष दो हज़ार तेईस की शुरुआत जनवरी माह में आपकी राशि पर महत्वपूर्ण बदलाव देखने को मिलेंगे। इस माह तीन ग्रहों का राशि परिवर्तन है। तीनों राशि परिवर्तन सिंह वालों के लिए अनुकूल रहेंगे। इसके अलावा आपकी राशि के कर्म भाव पर गोचरस्थ मंगल भी जनवरी माह में वक्री अवस्था से मार्गी हो जाएगा। यह भी सिंह वालों के लिए बहुत बड़ा सकारात्मक परिवर्तन है। आपकी राशि के स्वामी सूर्य का मित्र ग्रह मंगल सिंह राशि वालों के लिए बहुत महत्वपूर्ण और योगकारक ग्रह है, क्योंकि यह ग्रह आपकी राशि के लिए दो शुभ और महत्वपूर्ण भावों सुख और भाग्य भाव का स्वामी है। इसलिए मंगल का उल्टा चलना भाग्य के सुख एवं सहयोग में कमी कर रहा है। घर परिवार में भी सुख शांति की कमी महसूस हो रही है। बिना किसी खास वजह के पारिवारिक सदस्यों के साथ मन मुटाव पैदा हो रहे हैं। कार्य क्षेत्र में भी नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है। क्रोध, वाणी और व्यवहार से प्रेमी जनों के प्रेम संबंध भी प्रभावित हो रखे हैं। इसलिए मंगल की चाल में यू टर्न निश्चित ही आपकी आदि परेशानियों को दूर कर देगा। हर क्षेत्र पर सकारात्मक परिवर्तन आएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर राजेश कालिया हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshit astro master में। मेरे सिंह राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? दोस्तों, मैं बिना कोई आलतू फालतू बात किए बगैर सीधी, स्पष्ट और सटीक बात करने में अधिक विश्वास रखता हूं, इसलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए सबसे पहले बात करेंगे स्वास्थ्य की। दोस्तों, जनवरी माह में स्वस्थ रहना आपके हाथों में है। सात्विक बने, सात्विक भोजन ग्रहण करें, क्रोध और नकारात्मक विचारों से दूरी बनाकर रखें। जनवरी माह में आपकी राशि मंगल और राहु की दृष्टि में रहेगी। तेरह जनवरी तक मंगल की वक्र दृष्टि पड़ेगी। सतारह जनवरी से आपकी राशि शनि की दृष्टि में भी आ जाएगी। इसलिए नकारात्मक विचारों को अपने ऊपर हावी ना होने दें। सोच सकारात्मक बनाए रखें, जल्दी विचलित ना होएं, मानसिक रूप से मजबूत बने रहें। चौदह जनवरी के बाद पेट और पाचन तंत्र का भी खास ध्यान रखें। जोश जोश में बाहर के तले, मसालेदार वसा और घी युक्त भोजन का ज्यादा सेवन ना करें। हो सके तो सतारह जनवरी के बाद मेडिटेशन को भी अपनी दिनचर्या का हिस्सा बनाएं। बात करें शिक्षा की तो तेरह और चौदह जनवरी तक विद्यार्थी शिक्षा के संबंध में कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने जा रहे हैं तो बुद्धि विवेक से सोच विचार कर धैर्य एवं संयम पूर्वक लें। जल्दबाजी में आकर कोई महत्वपूर्ण निर्णय ना लें, क्योंकि इस समय पंचम भाव मंगल की वक्र दृष्टि के साथ सूर्य के प्रभाव क्षेत्र में भी रहेगा। दोस्तों, इसलिए विद्यार्थियों को जोश जोश में होश भी बनाए रखना बहुत आवश्यक रहेगा।
अपने गुरु से बात करते समय शिष्टाचार का पालन करें। चौदह जनवरी के बाद केवल बुध पंचम भाव पर संचार करेगा। इस समय विद्यार्थियों को अपनी बौद्धिक क्षमता का लाभ मिलेगा। विद्यार्थियों को अपनी मेहनत का पूरा फल सफलता के रूप में मिलेगा। वह विद्यार्थी जो प्रतियोगी परीक्षाओं में सम्मिलित होने का विचार बना रहे हैं, चौदह जनवरी के बाद का समय अधिक अनुकूल रहेगा। सूर्य के छठे भाव पर संचार के फलस्वरूप अपने कॉम्पिटिटर पर विजय हासिल करेंगे। एक नजर डालते हैं प्यार करने वालों के लिए जनवरी माह क्या संकेत दे रहा है। प्रेमियों के लिए जनवरी माह विभिन्न प्रकार की परिस्थितियों को देने वाला रहेगा। ग्रह गोचर के अनुसार प्रेमियों के लिए यह समय किसी अग्नि परीक्षा से कम नहीं है। प्रेमी जन क्रोध के वशीभूत होकर पुराने से पुराने प्रेम संबंधों को भी पल भर में मिटा सकते हैं। प्रेम संबंधों में मधुरता बनाए रखना आपके हाथों में रहेगा। क्रोध और आवेश में आकर महत्वपूर्ण निर्णय ना लें, नहीं तो विरोधी आपकी कमजोरियों का लाभ उठा सकते हैं तथा परस्पर मन मुटाव पैदा कर सकते हैं। दोस्तों, आंखें बंद कर किसी पर भी विश्वास ना करें। प्रेम संबंधों के मामले में बुद्धि विवेक से सोच विचार कर फूंक फूंक कर कदम आगे बढ़ाने की आवश्यकता रहेगी। प्रेम संबंधों के मामले में मित्रों का सहयोग भी अहम रोल अदा करेगा तथा मित्र भी आपको सहयोग करने के लिए तत्पर रहेंगे। मित्रों के माध्यम से आपके अनेक कार्य पूर्ण होंगे। बात करें दाम्पत्य जीवन की तो जनवरी माह के शुरुआती दो सप्ताह दाम्पत्य जीवन में स्नेह एवं मधुरता बनाए रखें। छोटी छोटी बातों को तूल ना दें। इस अवधि में ग्रहों की स्थिति से जीवन साथी के सुख, स्नेह, सहयोग, स्वास्थ्य और स्वभाव पर विपरीत प्रभाव पड़ सकता है। लेकिन जनवरी माह के अंतिम दो सप्ताह दाम्पत्य सुखों में वृद्धि लेकर आएंगे। जीवन साथी के स्वास्थ्य में भी बेहतर परिवर्तन आएगा। पुराने गिले शिकवे दूर होंगे, परस्पर आकर्षण और लगाव बढ़ेगा। परंतु शुरुआती दो सप्ताह दाम्पत्य जीवन में समझदारी से काम ले। दोस्तों, आप ग्रहों के राशि परिवर्तन पर एक नजर डालेंगे और साथ साथ में बात करेंगे भाग्य, धन, करियर, सुख संपत्ति, संतान, निवेश, विदेश, व्यापार और शत्रुओं के संबंध में ग्रह गोचरीय स्थिति क्या संकेत दे रही है। जनवरी माह का सबसे पहला बदलाव तेरह जनवरी को हो जाएगा। दोस्तों, तेरह जनवरी को किसी ग्रह का कोई राशि परिवर्तन नहीं है, परंतु उससे भी बड़ा परिवर्तन है जब आपकी राशि के कर्म भाव पर वक्री अवस्था में गोचर मंगल मार्गी हो जाएगा। कर्म भाव पर मंगल का मार्गी होना कार्य क्षेत्र में पेश आ रही परेशानियों से राहत दिलाएगा। स्वभाव में बनी हुई क्रोध के भाव की अधिकता में कमी आएगी। सहकर्मियों और वरिष्ठ अधिकारियों के साथ कोई गिले शिकवे हैं तो वह भी दूर होंगे। जोश और उत्साह की अधिकता से महत्वपूर्ण कार्य पूर्ण करेंगे। माता और पिता दोनों के संबंध में मंगल का मार्गी होना सकारात्मक परिवर्तन लेकर आएगा। इसके अलावा मंगल की वक्र दृष्टि से भी राहत मिलेगी।
कर्म भाव से मंगल की प्रथम अर्थात आपकी राशि, सुख स्थान और संतान भाव पर वक्र दृष्टि पड़ रही है। मंगल के मार्गी प्रभाव से इन भावों के संबंध में भी सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलेंगे। पारिवारिक सदस्यों के साथ मन मुटाव है तो वह भी दूर होंगे। सुख, शांति और प्रसन्नता की अनुभूति करेंगे। भूमि भवन के क्रय विक्रय के लिए प्रयासरत हैं तो उन कार्यों में भी तेजी आएगी। पहले से बुद्धि में शांति और ठहराव का अनुभव करेंगे। जल्दी उत्तेजित होना और शीघ्र प्रतिक्रिया देने जैसे भाव कम होंगे। कुल मिलाकर मंगल का मार्गी होना सिंह वालों के लिए काफी अनुकूल रहेगा। जनवरी माह में सबसे पहला राशि परिवर्तन है ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्यदेव का। दोस्तों चौदह जनवरी को राशि स्वामी सूर्य राशि परिवर्तन कर छठे भाव में प्रवेश कर जाएगा। सूर्य का राशि परिवर्तन भी क्रोध में कमी लाने का कार्य करेगा, क्योंकि पंचम भाव का संबंध बुद्धि से भी है। इसलिए चौदह जनवरी से पहले बुद्धि स्थान पर गर्म ग्रह सूर्य भी क्रोध में वृद्धि कर रहा है। अब चौदह जनवरी को शत्रु स्थान पर सूर्य का प्रवेश शत्रुओं पर विजय दिलाएगा। शत्रु आपके पराक्रम से भयभीत होंगे। अधिकार पसंद सूर्य की यह स्थिति आपके प्रभाव और अधिकार क्षेत्र का विस्तार कर सकती है। छठे भाव पर सूर्य के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। सूर्य की यह स्थिति रोग, ऋण और शत्रुओं से मुक्ति दिलाती है। किसी भी प्रकार के सरकारी ऋण की आवश्यकता है तो चौदह जनवरी के बाद कम प्रयास करने से प्राप्त हो सकता है। कुल मिलाकर जनवरी माह का पहला राशि परिवर्तन ही सिंह वालों के लिए अनुकूल रहेगा। सूर्य के बाद दूसरा राशि परिवर्तन है कर्म फलदाता शनिदेव का। सतारह जनवरी को शनि राशि परिवर्तन कर सप्तम भाव और अपनी कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएगा। व्यापारी दोस्तों के ठंडे तथा मंदे पड़े व्यापार में अचानक से तेजी देखने को मिल सकती है। दंपत्य जीवन पर भी सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। शनि अपने इस गोचर काल में शादी विवाह योग्य उम्र के अविवाहितों को विवाह सूत्र में बांधने के योग बनाएगा। पिछले समय से भागीदार के साथ कोई मतभेद है तो वह भी दूर होंगे। दोस्तों जनवरी माह में अंतिम राशि परिवर्तन है लग्जरी लाइफ और भौतिक सुखों के कारक शुक्र का। बाईस जनवरी को शुक्र भी राशि परिवर्तन कर दाम्पत्य भाव में प्रवेश कर जाएगा। शुक्र का दाम्पत्य भाव पर संचार दाम्पत्य सुखों में वृद्धि करेगा। व्यापारी दोस्तों के लिए भी शुक्र की यह स्थिति विशेष लाभप्रद रहेगी। खासकर स्त्री संबंधित वस्तुओं का कार्य व्यापार करने वाले व्यापारियों को लाभ के मौके मिलेंगे। स्त्री पक्ष के योगदान से व्यापार में विस्तार के अनुकूल अवसर प्राप्त होंगे। कुल मिलाकर जनवरी माह में इन तीनों ग्रहों का राशि परिवर्तन सिंह वालों के लिए अनुकूल रहेगा। इसके अलावा अन्य ग्रहों की यथास्थिति बनी रहेगी, उनकी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। गुरुदेव तैयार हैं आपकी राशि के भाग्यभाव में प्रवेश करने के लिए। कुछ समय ही शेष रह गया है। बाईस अप्रैल को भाग्यभाव में प्रवेश कर आपका भाग्य बुलंद करेंगे।
जनवरी माह के अंत में महत्वपूर्ण ग्रह गोचरीय स्थिति के साथ आप फरवरी माह में प्रवेश करेंगे। आगे की चर्चा हम फरवरी माह के राशिफल में करेंगे। दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी कृपया लाइक, शेयर, कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।